यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत। अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम्। धर्मसंस्थापनार्थाय सम्भवामि सङ्गं युगे। निराकार शिव है आए, गीता का ज्ञान सुनाए। निराकार शिव है आए, गीता का ज्ञान सुनाए। ब्रह्मा तन आधार ले सच्ची सच्ची गीता सुनाए। निराकार शिव है आए, गीता का ज्ञान सुनाए।
ओम शांति ओम शांति ओम शांति। श्रीमद् भगवत गीता के आज के अध्याय में हम देखेंगे कि किस प्रकार भगवान अर्जुन को सभी यज्ञ में श्रेष्ठ यज्ञ ज्ञान यज्ञ है, इस बात को यथार्थ समझा रहे हैं। अर्जुन के कई प्रश्न जो है वो हमारे मन के प्रश्न भी है और इसीलिए जब वो प्रश्न आता है तो ऐसा लगता है कि ये हमारे ही मन के प्रश्न है। चौथे अध्याय में हम सभी ने इस बात को अच्छी तरह से देखा कि भगवान ने सर्वप्रथम ये ज्ञान किनको दिया था? तो सूर्यवंशियों को दिया, जहां से चंद्रवंशियों ने जाना। फिर द्वापर युग तक भी ट्रांसेंड हुआ, लेकिन उसके बाद कलयुग में लुप्त हो गया।
और तब स्वाभाविक रीति से अर्जुन ने पूछा कि आप ये ज्ञान देने के लिए हम सब की तरह पैदा होते हैं? तो भगवान ने कहा, मैं अजन्मा हूँ, अव्यक्त हूँ, पुनर्जन्म रहित हूँ, विनाश रहित हूँ, लेकिन अपनी त्रिगुणामय शक्ति को मैं योग माया से इस संसार में प्रकट होता हूँ। यहाँ से बहुत स्पष्ट ये भाव आता है कि गीता का ज्ञान देने वाला वो इन चरम चक्षु से देखा नहीं जा सकता है। अर्जुन के फिर महत्वपूर्ण पूर्ण प्रश्न के जवाब में भगवान ने जब अपना परिचय दिया कि किस तरह से जो पवित्र आत्मा है वो मुझे समझ सकते हैं, जान सकते हैं, और उसके बाद थोड़ा डेविएट करके कर्मों की गुह्य गति पुनः सुनाई। कर्म क्या है, अकर्म क्या है, विकर्म क्या है। और तब अर्जुन का जो प्रश्न था कि सभी यज्ञों में श्रेष्ठ यज्ञ कौन सा है, तो भगवान कहते हैं कि सभी यज्ञ में श्रेष्ठ यज्ञ ज्ञान यज्ञ है, क्योंकि ये परम कल्याणकारी है, क्योंकि महान पाप आत्माएं भी इस ज्ञान नैया के द्वारा संसार सागर को पार कर देती है। जिस प्रकार अग्नि ईंधन को भस्म कर देती है, ईंधन माना कोई भी इनफ्लेमेबल चीज होती है उसको भस्म कर देती है, आग लगते ही खत्म हो जाता है, वैसे ज्ञान भी विकर्मों को भस्म कर देता है। सर्व विकर्म एवं साधनों की आसक्ति और मोह को समाप्त कर ज्ञान और योग की परिपक्व अवस्था से आत्मा शुद्ध और पवित्र बन जाएगी। अब यहाँ सोचने की बात है कि जहाँ ज्ञान यज्ञ की बात हो रही है और विकर्मों को मिटाने की बात हो रही है, आसक्ति और मोह को समाप्त करने की बात है, तो ये स्पष्ट होता है कि ये स्थूल युद्ध नहीं है, ये आंतरिक युद्ध है मनुष्य की अपनी ही मनोवृत्तियों के साथ। और ज्ञान यज्ञ से महान पाप आत्माएं, पाप आत्माएं भी तर जाती है, संसार सागर को पार कर जाती है। एक बहुत सुंदर कहानी याद आती है कि एक बार एक चोर था और उसका काम था चोरी करना। तो जहाँ वो रहता था तो वहाँ पर कोई महात्मा जी आए और बहुत अच्छा प्रवचन करते थे। तो जब प्रवचन करते थे तो नेचुरल है कि सारा गाँव वहाँ सुनने जाता था। तो चोर को लगा आज तो ये महात्मा जी दो घंटा अभी सुनाएँगे और सारी पब्लिक वहाँ बैठ जाएँगी, तो आज मुझे चोरी करने का अच्छा चांस है। तो सोचा कि जाकर के देखूँ कि कौन सा परिवार ऐसा है जो पूरा परिवार बैठा है, ताकि उस घर में मैं चोरी कर सकूँ। तो वो सत्संग जहाँ हो रहा था वहाँ से होकर के निकला। उसने देखा एक बहुत बड़ा सेठ था, उसका पूरा परिवार बैठ करके वो प्रवचन सुन रहा था। तो सोचा चोर ने कि आज इसी सेठ के यहाँ जाकर के मैं चोरी करूँ। वहाँ चोरी किया, बहुत सारा माल उसको मिला, धन माल पैसा सब कुछ मिला उसको, और लेकर के वो घर आ रहा था कि रास्ते में दूर से एक दूसरे चोर ने देखा कि आज इसने तो बड़ा अच्छा हाथ मार लिया है, अब मुझे बिना मेहनत के ये सारी चीजें मिल जाए, ऐसी कोई युक्ति सोचनी होगी। तो युक्ति सोचकर सोचते हुए उसके पीछे गया कि देखे ये कहाँ छुपाता है। तो जैसे उसने देखा कि चोर तो लेकर के उसको अपने घर में गया, जो झोपड़ा था उसका, उस झोपड़े में घुस गया और झोपड़े में उसने सारा माल छुपा दिया। और फिर जो है वो एक कुर्सी टूटी फूटी कुर्सी थी, तो आकर के बाहर बैठ गया उस कुर्सी के ऊपर। अब थोड़ी देर के बाद वो दूसरा चोर जो था उसने ऐसा फरिश्ते जैसा ड्रेस पहना और फरिश्ते जैसे ड्रेस पहन करके उसके सामने प्रकट हो गया और उसको कहा कि आज तुमने एक सेठ के घर, एक बहुत भक्त के घर में चोरी किया है और इसीलिए मैं देवदूत हूं और भगवान ने मुझे भेजा है ताकि तुम अगर वो सारा माल समर्पित कर दो तो तुम उस पाप से छूट जाएँगे, तो नहीं तो तुम्हें बहुत कड़ी सजा भगवान देने वाले हैं। और भगवान का नाम सुनते तो हर एक को थोड़ा डर तो रहता है। तो उस चोर के मन में आया कि भगवान ने देख भी लिया और ये देवदूत को मेरे पीछे भेज भी दिया, अब ठीक है, दे देता हूँ सारा माल जो चोरी करके आया है वो। तो कहा ठीक है, ले आता हूँ। वो अपने झोपड़ी में गया सारा माल लाने के लिए, और जैसे ही अंदर अंधेरा था तो लाइट किया, तो लाइट करते ही खिड़की से उसने देखा कि जो देवदूत था उसकी लंबी परछाई गिर रही। तो जब वो महात्मा के प्रवचन से निकल रहा था उस समय उसने महात्मा जी को ये कहते हुए सुना, खाली एक ही लाइन सुनी कि देवदूतों की कभी परछाई नहीं होती है। तो उसको वो बात याद आ गई कि आज ही तो प्रवचन में महात्मा जी ने कहा देवदूतों की परछाई नहीं होती है, और इसकी तो इतनी लंबी परछाई है, लाइट किया तो उस लाइट के रिफ्लेक्शन से उसकी परछाई नजर आई। तो उसने सोचा जरूर ये कोई फ्रॉड है। अंदर से बड़ा डंडा लेकर के बाहर आया और कहा, आज मैंने महात्मा जी के प्रवचन में ये बात सुनी कि देवदूतों की तो परछाई नहीं होती है, और तू अगर सचमुच देवदूत है तो तेरी परछाई नहीं होनी चाहिए, ये तेरी तो इतनी लंबी परछाई गिर रही है, माना तो कोई फ्रॉड है, भाग नहीं तो मार मार करके कचुम्बर कर दूंगा। वो देवदूत जो था वो भाग गया। अब उसकी पत्नी, जो वो चोर था, उसकी पत्नी अंदर बैठ करके ये सारा सुन रही थी कि भाई ऐसा देवदूत माल लेने आया और उसने भगा दिया। वो बाहर आकर अपने पति से कहती है, आपने महात्मा जी की एक लाइन सुनी और एक लाइन सुन करके आप ये चोरी किया हुआ माल बचा सकते। सोचो, आप पूरा प्रवचन अगर सुनते थे तो जीवन का अनमोल धन, सद्गुणों का धन आप बचा सकते थे, अपने जीवन को संवार सकते थे। बस उसने जिस तरीके से बोला, ऐसा हिट किया वो एरो जैसे अंदर उसके दिल को जैसे टच कर दिया चोर के, और उसका मन बदलने लगा। उसने सोचा सचमुच, और उसने सारा धन माल जो भी चोरी किया था वो उठाया और उठा करके वापस उस सेठ के घर में छोड़ के आया। कहने का भावार्थ ये जो कहा कि सभी यज्ञों में श्रेष्ठ यज्ञ ज्ञान यज्ञ है, जिससे महान पाप आत्माएं भी तर जाती है। और हम सभी ये बात बहुत अच्छे से जानते हैं कि महर्षि वाल्मीकि लुटेरा था, डाकू था, उसका जीवन कैसे परिवर्तन हुआ। बस एक सेंटेंस जब वो कहा महात्मा ने उसको कि भाई तू जो चोरी कर रहा है, लोगों को मार रहा है, किस लिए कर रहा है? तो कहा अपने परिवार को पालने के लिए। तो कहा पहले परिवार वाले से इतना तो पूछ ले कि जिस परिवार के लिए तो इतना पाप कर रहा है, क्या तेरे पाप में वो भागीदार बनेंगे? उसने कहा ठीक है, पूछ के आता। और पूछने गया, परिवार वालों ने कहा भाई तेरे पाप में भागीदार हम क्यों बनेंगे? पाप तो कर रहा है, भागीदार हम क्यों बनेंगे? और वो चीज हिट कर गई उसको, और वहां से वो डाकू से बदल करके, लुटेरे से बदल करके एक महर्षि बन गया। जीवन के अंदर परिवर्तन कोई एक लाइन से ही होता है। ठीक इसी तरह ज्ञान यज्ञ अर्थात रोज जो हम ज्ञान की सुंदर बातें सुनते हैं, वो ज्ञान की कौन सी बात कब हिट करने वाली है और वहां से किस तरह का परिवर्तन अपने जीवन में आएगा हमें पता नहीं है। और इस अध्याय के अंत में भगवान ने अर्जुन से बहुत सुंदर बात कही और कहा, जिसने इंद्रियों को, जिसने इंद्रियों के संयम से वासनाओं को जीता है, माना इंद्रियों के द्वारा ही तो बुरे कर्म होते हैं, वासना होती है, साधनों में आसक्ति नहीं है तथा परमात्मा में श्रद्धा विश्वास है, वही ज्ञान की पराकाष्ठा को प्राप्त कर सकता है तथा ज्ञान मार्ग के पुरुषार्थ में अग्रसर होकर के परम शांति को प्राप्त कर लेता है। और फिर आगे कहा कि विवेकहीन श्रद्धा रहित संशय युक्त आत्मा, विवेकहीन श्रद्धा रहित संशय युक्त आत्मा पुरुषार्थ के मार्ग से भ्रष्ट हो जाती है। इसलिए बाबा भी हम बच्चों को कहते हैं, निश्चय बुद्धि विजयंती, संशय बुद्धि विनश्यंती। तो जो विवेकहीन है, श्रद्धा रहित है, उसके मन में संशय तो जरूर आएगा। ऐसी आत्मा पुरुषार्थ के मार्ग से भ्रष्ट हो जाती है, अर्थात समाप्त हो जाती है। और परम सुख की अनुभूति, ज्ञान का जीवन के अंदर एप्लीकेशन से ही हमारे जीवन में अति इंद्रिय सुख, जिसको परम सुख कहा।
तो ये परम सुख की अनुभूति से वंचित हो जाते हैं। इसीलिए भगवान अर्जुन को कहते हैं, ये धनंजय, परमात्मा के प्रति समर्पण भाव से और कर्म योग की विधि से तथा ज्ञान युक्त विवेक की तलवार से अज्ञान से उत्पन्न संशय का नाश कर समत्व भाव से कर्म करो तो सर्व प्रकार के बंधनों से मुक्त हो जाएंगे। कितनी सुंदर बात कही कि परमात्मा के प्रति ज्ञान क्या करता है, तो ज्ञान हमारे हृदय को शुद्ध करके समर्पण भाव अंदर में क्रिएट करता है ईश्वर के प्रति। साथ ही साथ जो कर्म योग की विधि तथा ज्ञान युक्त विवेक हमारी बुद्धि को शार्पन करता है। जैसे तलवार को कोई शार्पन करता है तो ज्ञान युक्त विवेक की तलवार से अज्ञान से उत्पन्न संशय का नाश, क्योंकि संशय का कारण है अज्ञानता। कोई भी बात की जहां अज्ञानता आई वहां संशय उत्पन्न होता ही है, तो वो अज्ञान से उत्पन्न संशय का नाश करता है। और समत्व भाव यानी बुद्धि को एक बैलेंस स्टेट, मन बुद्धि का जैसे समतुलन, समा, समत्व भाव क्रिएट करता है, जिससे अगर हम कर्म करें तो वो कर्म हमें सर्व प्रकार के बंधनों से, यानी जो हमारा कर्म बंधन क्रिएट होता है, वो कर्म बंधन क्यों क्रिएट होता है? एक तो अज्ञानता, दूसरा मन के अंदर संशय है, समर्पण भाव नहीं है, अटैचमेंट है, तो उसी से तो बंधन क्रिएट होता है, है ना। तो ये बंधन जो क्रिएट होता है उससे फिर मुक्त होने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। इसलिए भगवान कहते ज्ञान क्या करता है? ज्ञान व्यक्ति के अंदर श्रद्धा क्रिएट करता है, इंद्रियों को जीतने की शक्ति अपने अंदर क्रिएट करता है, परमात्मा में विश्वास, आसक्ति को समाप्त करता है और अतीन्द्रिय सुख का अनुभव, परम सुख, परम शांति का अनुभव कराता है। और जहां परमात्मा के प्रति समर्पण भाव आया तो जो आत्मा के अंदर विवेकहीनता, श्रद्धा जो रहित हो गए थे या संशय बुद्धि हो गए थे, उससे हमें दूर करता है। और समर्पण भाव के साथ जब कर्म योग का आचरण करते हैं ज्ञान के आधार से अपनी बुद्धि की शक्ति को, विवेक की शक्ति को शार्पन करते हैं, तो हमारे अंदर बैलेंस स्टेट ऑफ माइंड आता है और उस बैलेंस के आधार से जो कर्म करेंगे वो हमें बंधन से छुड़ा देंगे। पांचवें अध्याय में भगवान कहते हैं, ज्ञानी पुरुष दिव्य ज्ञान की अग्नि से, ज्ञान का महत्व बताया, और ज्ञानी पुरुष दिव्य ज्ञान की अग्नि से शुद्ध होकर बाहरी रूप से सारा कर्म करता है, किंतु अंतर में उन कर्मों के फल का परित्याग करते हुए शांति, विरक्ति, सहनशीलता, आध्यात्मिक दृष्टि और आनंद की प्राप्ति करता है, है ना? ज्ञान एक ऐसी अग्नि है जो शुद्ध करके, और जब आत्मशुद्धिकरण होता है और कर्म का आचरण करते हैं तो उसमें फल का त्याग, इच्छा नहीं होती है, ये चाहिए वो चाहिए, और आत्मा के अंदर शांति, विरक्ति, सहनशीलता, आध्यात्मिक दृष्टि, आनंद की प्राप्ति हो जाती है। पांचवें अध्याय में प्रथम श्लोक से लेकर छठे श्लोक तक संन्यास योग, कर्म योग में निष्काम कर्म योग श्रेष्ठ है। सातवें श्लोक से लेकर बारहवें श्लोक तक संन्यास योग और कर्म योग के लक्षण और उसकी महिमा बताई है। तेरहवें श्लोक से लेकर छब्बीसवें श्लोक तक ज्ञान योग का विषय लिया गया और सत्ताईसवें श्लोक से लेकर उनतीसवें श्लोक तक भक्ति सहित ज्ञान योग का वर्णन किया गया है। अब अर्जुन का एक महत्वपूर्ण सवाल आता है जो हमारे मन में भी उत्पन्न हो जाता है कि एक तरफ तो भगवान ने कर्म योग की बात की, दूसरी ओर संन्यास योग भी दुनिया के अंदर चलता है। तो अर्जुन भगवान से पूछता है, संन्यास योग और कर्म योग ये दोनों में श्रेष्ठ कौन सा है? पहले पूछा ज्ञान योग और कर्म योग, ये दोनों में श्रेष्ठ कौन सा है? दोनों का कैसे बैलेंस को लेकर के चलना है, ये चौथे अध्याय तक बताया। तीसरे अध्याय और चौथे अध्याय में ये बात स्पष्ट की। अब अर्जुन का जो सवाल है, क्या मुझे सब कुछ छोड़ देना पड़ेगा या कर्म योग ही करो, दोनों में श्रेष्ठ क्या है? तो बहुत सुंदर भगवान ने जवाब दिया और कहा, संन्यास योग एवं कर्म योग दोनों ही श्रेष्ठ है।
क्यों? क्योंकि जो मनुष्य कर्म करता हुआ किसी के साथ न द्वेष करता है और न किसी कर्म फल को चाहता है, ये चाहिए आज मैंने ये कर्म किया तो मुझे इसका फल ये मिलना चाहिए, है ना, न कर्म फल को चाहता है, वह संन्यासी सदा ही जानने योग्य है। वो जैसे संन्यासी ही है। व्यक्ति को बांधने वाला या मुक्त करने वाला, बंधन में बांधने वाला या मुक्त करने वाला उसका कर्म नहीं है, परंतु उस कर्म करने की वृत्ति है, किस इंटेंशन से हमने वो कर्म किया, तो उस कर्म के इंटेंशन से मनुष्य बंधन में बनता है या फ्री होता है। इसलिए बहुत सुंदर बात कही कि संन्यास क्या करना है, तो कहा द्वेष, वैर, लोभ, कामना आदि विकारों का त्याग ही संन्यास है। संन्यास चीज वस्तु कपड़े का घर का संन्यास करना, इसको संन्यास नहीं कहा जाता है। संन्यास माना कि जो बुरी वृत्तियां हैं उसको छोड़ना, इसी का नाम संन्यास है। कर्तव्य कर्मों का त्याग करना, कर्तव्य को छोड़ देना, जिम्मेवारियों को छोड़ देना, कर्मों को छोड़ देना, इसको संन्यास नहीं कहा जाता है, है ना। लेकिन कितनी सुंदर बात भगवान ने कही कि कर्म योगी बनो, लेकिन कर्म योग में जो तुम्हारे अंदर कभी-कभी बुरी इंटेंशंस उत्पन्न होती है, उन बुरी इंटेंशंस को त्याग करो, ये संन्यास है। तो दोनों पॉसिबल है एक साथ में। लेकिन तब कई बार कई लोग हमें पूछते हैं, फिर बहन जी आपने क्यों संन्यास किया, आपने क्यों सब कुछ छोड़ दिया, आप क्यों गृहस्थ व्यवहार में नहीं गए? आता है ना सवाल। अगर कर्म करते हुए ही करना है तो फिर आपने क्यों छोड़ा, आपने क्यों ये सफेद कपड़े पहन लिए, आप क्यों गृहस्थी नहीं बने? तो हम आपको आज यही बात कहना चाहते हैं कि आपसे बड़े गृहस्थी हम हैं। आप सोचेंगे कैसे? देखो, आज कोई भी माँ-बाप अपनी लड़की के लिए घर और वर ढूंढते हैं तो क्या देखते हैं? क्या देखते हैं? अनुभवी आप सभी कि जब आप अपनी लड़की के लिए घर और वर ढूंढते हैं तो क्या देखते हैं? आपके माँ-बाप ने भी क्या देखा?
और वहाँ आपकी शादी किया, तो हमेशा घर और वर जब ढूंढते हैं तो यही देखते हैं भाई घर अच्छा होना चाहिए और वर भी अच्छा होना चाहिए। यही देखते हैं ना कि कोई बुरी आदत नहीं होनी चाहिए, कोई बुरे संस्कार नहीं होने चाहिए, ऐसा घर हो तो अच्छा है। पहले के जमाने में लोग संयुक्त परिवार में जाते थे, लेकिन आज की दुनिया के अंदर हर माँ बाप क्या ढूंढते हैं कि भाई मियाँ बीबी अलग रहे वो बहुत अच्छा है, सुखी रहे, बड़ा परिवार होगा, संयुक्त परिवार होगा तो हमारी लड़की तो नाजुकता से पली है, वो इतने बड़े परिवार में जाकर सबका मन रख सके ऐसा नहीं होता है, और फिर क्लैशेस होंगे, इससे तो अच्छा है छोटा परिवार सुखी परिवार, यही ढूंढते हैं ना। और फिर जो है वहाँ पर अलग रहते हैं, कार्य करते हैं, उसी में खुश रहते हैं, छोटा सा परिवार खुश रहते। लेकिन हमने भी वो चार मेंबर का परिवार नहीं ढूंढा, लेकिन हमने सोचा कि हम तो बड़े परिवार में रह सकते हैं, इतनी कैपेसिटी है हमारी सहन शक्ति की या सभी बातों की। तो हमने जो अपने लिए वर और घर ढूंढा वो परमात्मा को ढूंढा, और परमात्मा का परिवार सो हमारा परिवार, इतना बड़ा परिवार, और इतने बड़े परिवार में हर एक का मन रखना आता है क्योंकि ज्ञान की बातें मिलती है। आज दुनिया के अंदर लौकिक में अगर परिवार में रहते हैं तो मान लो कि मियाँ बीबी अलग रहते हैं, लेकिन अगर उनके घर में मेहमान आ जाए, रिश्तेदार लोग आ जाए, वेकेशन का टाइम है, हॉलीडे है, और सारा वो चाचा मामा सब आकर के रहने लगे और हफ्ता रहने वाले हो। विदेश में तो बहुत अच्छी बात है कि चलो फिर भी एकोमोडेट हो जाता है, लेकिन भारत के अंदर मान लो कि सारे लोग आ गए घर में रहने के लिए, एक हफ्ता रहने के लिए, और उन्हीं दिनों में काम वाली भी छुट्टी पर चली गई। अब सबसे ज्यादा टेंशन किसको होता है?
सबसे ज्यादा टेंशन होता है वर को कि अब मेरी पत्नी को सारा काम करना पड़ेगा, इतने लोग आ गए हैं, खाना भी बनाना है, बर्तन आदि भी साफ करना पड़ेगा। हाँ, अब वो चक्कर मारना शुरू करता है आगे पीछे, ताकि उसका मूड ऑफ न हो जाए और वो उसके जो घर वाले सारे आए हैं तो वो सब खुश होकर के जाए, ये सोचते हो। तो बीच बीच में आता है, लाओ मैं कुछ मदद कर लूं, मैं कुछ मदद कर लूं, ये देखता है, है ना। और मान लो कि ऐसे समय में जब वो काम कर रही है, इतना टेंशन है, कोई मदद भी नहीं कर रहा है क्योंकि सारे बड़े बुजुर्ग हैं, बैठे हैं, बातें कर रहे हैं, और अकेली उस बहन को, पत्नी को काम करना पड़ता है, सारा लोड उसके ऊपर आ गया, काम वाली भी चली गई, बर्तन भी मांजना है, कपड़े भी धोना है, और ऐसे में बच्चे अगर थोड़ा मस्ती करे, तूफान करे, तो किसके ऊपर गुस्सा निकलता है? बच्चों के ऊपर गुस्सा निकलेगा। और जब बच्चों के ऊपर गुस्सा निकलता है तो पति क्या करता है? पति जो है हमेशा ढकने का प्रयास करता है कि भाई मेहमानों को बुरा न लगे कि भाई हमारे कारण उसको गुस्सा आ रहा है। तो पति का काम क्या होता है? नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, बच्चे भी तूफान इतना करते हैं ना, देखो ना, हाँ, और काम वाली भी ऐसे समय पर ही चली गई, इसलिए थोड़ा लोड हो गया है। बाकी ये नहीं कि आप लोग आए हैं इसलिए कोई प्रॉब्लम है, माना ढकने का प्रयास करता है हमेशा, है ना। लेकिन हमने जो घर और वर ढूंढा वो इतना अच्छा कि हम सबका मन रख सकते हैं, इतना हमें विश्वास है, लेकिन उससे ज्यादा विश्वास हमारे वर पर है कि वो हमारी कोई भी बात होगी ना छिपा लेगा, दुनिया के सामने आने नहीं देगा। तो आप तो एक छोटे गृहस्थ में गए और छोटे गृहस्थ की बात कर, हम एक बड़े परिवार में गए और इतना अच्छा घर और वर मिला है। तो आप सोचेंगे कि भाई आपने फिर सफेद साड़ी क्यों पहनी, हमारे जैसे रंगीन क्यों नहीं पहना, ड्रेस क्यों नहीं पहना। अरे भाई, आप भी अपने साथी को जो पसंद होगा वही पहनेंगे ना। अगर आपके साथी को स्लीवलेस पसंद ना हो तो पहनेंगे? आपको पसंद है लेकिन साथी को पसंद नहीं है। साथी को भाई साड़ी पसंद है तो क्या पहनेंगे? जो साथी को पसंद वही पहनेंगे। ठीक इसी तरह हमारे वर को भी सफेद बहुत पसंद है, इसलिए हमने वही सफेद पहना। जो उसको पसंद वो हमें पसंद है कि नहीं?
क्योंकि सफेद रंग में सातों रंग आ जाते हैं। दूसरी बात कि सफेद रंग पहना ना बहुत टाइम बच जाता है। कैसे? मैचिंग करने का टाइम बच जाता है। दुनिया में अगर आप लोगों को कोई शादी पर भी जाना होता है तो पहले तो कितना टाइम तो ये डिसाइड करने लगता है क्या पहनूं, उसका मैचिंग क्या लूं, उसका मैचिंग पर्स, उसका मैचिंग सैंडल, उसका मैचिंग मेकअप, सारा कितना टाइम जाता है। हमें इतना अच्छा हमारे वर ने कपड़े दे दिए, सफेद पहना ना कोई मैचिंग, कितना टाइम बच जाता है, सोचो। तो इसीलिए हम बहुत खुश हैं कि हमारे वर को इतनी सुंदर ये कलर, सफेद कलर का वस्त्र पसंद है और हमें भी पसंद आ गया और सारी झंझटों से छूट गए हम, है ना। दूसरा कि सफेद पर कोई दाग पड़ता है तो इतना अटेंशन रहता, कोई दाग नहीं पड़ना। रंगीन में तो दाग पड़ा तो भी चलेगा, पता ही नहीं चलता है। लेकिन यहाँ अटेंशन, अटेंशन रखने की कला आ जाती है कि सफेद को भी कोई दाग न पड़े, ऐसा अपने आप को हर कर्म करते हुए भी रखना है। तो यथार्थ कर्म योगी, अटेंशन वाले कर्म योगी हम बन सकते हैं। तो बताओ, हमने कौन सा संन्यास किया? खाना पीने का कोई संन्यास नहीं किया, बाहर की गंदी चीजें खाना छोड़ दिया। ये कौन सा हमारे वर को वही पसंद है कि सात्विक भोजन खाओ, और वही हम स्वीकार करते हैं। अच्छा, आप सोचेंगे कि भाई इधर उधर घूमने जाना, ये करना, वो तो बाबा सेवा पर ले ही जाता है हमको, कभी कहाँ ले जाता है, कभी कहाँ ले जाता है सेवा पर, तो वो भी हमने कोई छोड़ा है ऐसा तो नहीं कहेंगे, है कि नहीं? और रहते हैं सबके बीच में ही, कोई जंगल में भी नहीं रह रहे हैं संन्यासी बन करके। तो इसीलिए हमने छोड़ा क्या? न खाना पीना छोड़ा, न हमने कोई ये छोड़ा, कपड़े इतने बढ़िया हमको पहना दिए, तो छोड़ा क्या छोड़ा? अच्छा, आप सोचेंगे कि भाई मेकअप छोड़ा, हम लोग तो मेकअप करके, अरे मेकअप से आज हमको इतनी नेचुरल ब्यूटी दे दी भगवान ने, तो क्या मेकअप करेंगे इसके ऊपर? नेचुरल ब्यूटी में है हम, कहीं पर भी जाते हैं तो अलग दिखाई देते हैं सबको कि ये लोग यूनिक फरिश्ते लग रहे हैं, एंजल्स लग रहे हैं। तो जहां एंजल्स का टाइटल मिल जाए तो क्या छोड़ा बताओ?
क्या छोड़ा? कुछ भी छोड़ा हमने? कुछ भी नहीं छोड़ा। तो इसीलिए कहा कि हाँ, बुरी वृत्तियों को जरूर छोड़ा, नेगेटिविटी को जरूर छोड़ा। वो तो आज मनुष्य इतना प्रयत्न करता है तो भी नहीं छोड़ पाता है, वही चीज छोड़ी। तो इसीलिए जो भगवान ने कहा कि कर्म योग में ही संन्यास योग को शामिल करो, अर्थात बुरी वृत्तियों का संन्यास करो, बुराइयों का संन्यास करो, बाकी चीज वस्तु को छोड़ने की जरूरत नहीं है। इसलिए सब कुछ चीज वस्तु है उसके बीच में रहते हैं। फिर आगे भगवान अर्जुन से कहते हैं, कर्म योग के बिना संन्यास की प्राप्ति हो नहीं सकती। कर्म योग से में ही संन्यास करना है, दोनों को अलग नहीं कर सकते। जो योगयुक्त पवित्र आत्मा है और सर्व प्राप्तियों में आत्मा को सर्व प्राणियों में आत्मा को देखते हुए उसका मन वश में होता है, ऐसे जितेंद्रिय सर्व कर्मेंद्रिय द्वारा कर्म करते हुए भी स्वयं को उससे भिन्न समझता है। कर्म कर रहे हैं, इंद्रियों को यूज कर रहे हैं, लेकिन इंद्रियां भी जीती हुई है, ऐसा डिसिप्लिन है। तो भगवान कहते हैं ऐसे स्वयं को समझते हैं कि मैं ये कर्मेंद्रिय का मालिक हूं, इन कर्मेंद्रिय से भिन्न स्वयं को समझना है। जो व्यक्ति अनासक्त भाव, आसक्ति नहीं, अटैचमेंट नहीं, अनासक्त भाव से अपना कर्तव्य करता है और उसके सभी फल परमात्मा के प्रति समर्पित कर देता है, वह कर्म करते हुए भी कर्म बंधन से निर्लिप्त रहता है। जिस प्रकार कमल जल से निर्लिप्त रहता है, वैसे कर्म योगी का हर कर्म आत्मशुद्धि के लिए ही होता है और वह पुरुष नौ द्वार वाले देह में रहते मन बुद्धि संस्कार पर अधिकार प्राप्त कर परम शांति एवं सुख का अनुभव करता है। कितनी सुंदर बात यहाँ भगवान ने अर्जुन को समझाई कि संन्यास चीज वस्तुओं का नहीं, लेकिन संन्यास जब कर्म में रहते हुए इंद्रियों को डिसिप्लिन करता है, इंद्रियां जो चंचलता मचाती है उस चंचलता से उसको अपने आप को अलग समझता है कि मैं आत्मा मालिक हूं और मालिक बन करके कर्मेंद्रियों का प्रयोग करता है। तो वो इस देह में रहते कर्म करते हुए निर्लिप्त, जैसे कमल कीचड़ में उगता है, लेकिन उसके ऊपर कोई कीचड़ डाले ना कमल के ऊपर तो उसकी पंखुड़ियाँ इतनी कोमल होती है, ऐसा सरक करके नीचे आ जाता है। ठीक इसी तरह उस व्यक्ति का मन भी इतना निर्मल हो जाता है जो बुरी वृत्तियों का संन्यास करके कर्म योग, तो वो बंधन क्रिएट नहीं करता, बंधन में नहीं फंसता। और नौ द्वार वाले इस देह में, नौ द्वार है ना, दो आँख है, नाक है, कान है, ये सारे नौ द्वार है। तो नौ द्वार वाले इस देह में रहते हुए भी वो जैसे न्यारा रहता है, अधिकार उसके ऊपर प्राप्त करते हुए रहता है और इसी कारण से वो परम शांति का अनुभव कर सकता है। तो नौ द्वार वाले देह में रहते हुए भी परम शांति और सुख का अनुभव कर सकता है। तो ये भगवान ने विशेष बताया कि संन्यास योग और कर्म योग कैसे दोनों एक ही है, अलग नहीं कर सकते हैं। आज मनुष्य जीवन के अंदर कर्म योगी इसलिए नहीं है क्योंकि बुरी वृत्तियों का संन्यास नहीं किया है, इसलिए कर्म बंधन में फंस रहा है। और जितना वो कर्म बंधन में फंसता जाता है उतना उसके लिए कई प्रकार के कष्ट, दुख, अशांति, टेंशन्स, ये फ्रस्ट्रेशंस ये क्रिएट होते हैं। लेकिन जब संन्यास योग और कर्म योग दोनों को मिला करके जीवन में चलता है तो सबके साथ रहते हुए, व्यवहार करते हुए नेचुरल है। इसीलिए देखो कमल का फूल जो है ना, कीचड़ में उगता है, लेकिन उसके नीचे, कीचड़ के नीचे गृहस्थी बहुत बड़ी होती है, बहुत बड़ी गृहस्थी उसकी मानी जाती है। ठीक इसी तरह आज मनुष्य की भी गृहस्थी बहुत बड़ी है, लेकिन कैसे रहना है? निर्लिप्त। वो कैसे होगा? जब हम बुरी वृत्तियों का संन्यास करेंगे तब होगा, सहजता से। फिर आगे भगवान कहते हैं अर्जुन को कि किस तरह से जीवन के अंदर इंद्रियों के विषयों से उत्पन्न सुख, आज मनुष्य जो सुख भोग रहा है कौन सा है? इंद्रियों से उत्पन्न सुख, ये आदि अंत दुख का कारण है। जीवन के अंदर आदि से लेकर अंत तक दुख ही अनुभव कराता है। जो मनुष्य काम क्रोध से उत्पन्न वेग को सहन कर उससे मुक्त हो जाता है, वह समर्थ आत्मा, वही सच्चा योगी है। गृहस्थ जीवन में रहते हुए भी वो श्रेष्ठ योगी है। वह अपने मन और बुद्धि को परमात्मा में स्थित कर वो अपने मन और बुद्धि को परमात्मा में स्थित कर सकता है और श्रद्धा से उसकी शरण में चला जाता है। बड़े श्रद्धा के साथ परमात्मा की शरण में चला जाता है। उसकी सर्व के प्रति समदृष्टि होती है। हर एक के प्रति, हर एक आत्मा है तो उस आत्मा को देखते हुए समदृष्टि, है ना, कोई के प्रति ज्यादा कोई के प्रति कम, ऐसा नहीं, समदृष्टि होती है। इसलिए संसार में रहते मोह रहित, संशय रहित, जीवन मुक्त, ये मन की एकाग्रता द्वारा असीम सुख का अनुभव करता है। तो वास्तव में ये स्पष्ट हो जाता है कि भगवान ने ये स्थूल युद्ध की कोई बात नहीं की। जो युद्ध है वो आंतरिक है, हमारे भीतर का है, और हमारे भीतर में कहाँ-कहाँ युद्ध करना पड़ता है, कैसे कैसे हमें युद्ध की स्थिति आ जाती है और जीवन में रहते मुक्ति का अनुभव कैसे कर सकते हैं, ये विधि बताई है भगवान। जिस तरह राजा जनक के लिए कहा जाता है कि राजा जनक जो था वो संसार में रहता था, वैभव के बीच में रहता था, लेकिन जब उसको जीवन मुक्ति का ज्ञान चाहिए था तो उसने कहा कि कोई मुझे एक सेकंड में जीवन मुक्ति का ज्ञान दे। बहुत सारे विद्वान पंडित आए उसको ज्ञान सुनाने के लिए, लेकिन जैसे ही वो लंबा लंबा ज्ञान सुनाना चालू करता था तो राजा जनक कहते मुझे एक सेकंड में प्रैक्टिकल कोई बताए जीवन मुक्त अवस्था किसको कहा जाता है, कि जीवन में रहते मैं मुक्ति का अनुभव करना चाहता हूँ। तो ये जो बातें भगवान ने गीता में अभी बताई, ये जीवन में रहते मुक्ति का अनुभव कैसे करें उसकी बातें बताई। तो जब राजा जनक ने ये बात कही तो कहा जाता है कि अष्टावक्र आता है। अष्टावक्र ने कहा कि राजा, मैं आपको एक सेकंड में जीवन मुक्ति का ज्ञान दूंगा, लेकिन अभी नहीं, समय आने पर दूंगा। ठीक है, सारी सभा विसर्जित हो गई और सारी सभा जैसे ही डिसमिस हो गई तो जो राजा जनक ने सोचा अभी मैं क्या करूं, तो उसने सोचा मैं थोड़ा सैर करके आता हूं। तो उसने अपना घोड़ा मंगाया और जैसे ही घोड़ा मंगाया तो घोड़े पर चढ़ने जा रहा था। एक पैर घोड़े के सैडल पर था और एक पैर नीचे जमीन पर था। इतने में दूर से वो अष्टावक्र ने आवाज लगाई और राजा जनक से कहा, ठहरो राजन, मुझे ये बताओ कि इस समय आप घोड़े पर हो या ज़मीन पर हो, कहाँ हो? राजा सोच में पड़ गया, एक पैर घोड़े पर है, एक पैर ज़मीन पर है। ज़मीन पर होते हुए ज़मीन पर नहीं हूँ, घोड़े पर हूँ, लेकिन घोड़े पर एक पैर होते हुए भी घोड़े पर नहीं। तो अष्टावक्र कहते हैं, यही तो जीवन मुक्ति का ज्ञान है कि संसार में रहो, लेकिन संसार की बुराई आप में न रहे। ये है सहजता से जीवन में रहते मुक्ति का अनुभव करने का ज्ञान। रहना संसार में है, लेकिन जो संन्यास योग की बात बताए, कर्म योगी बनना है, लेकिन जो बुरी इंटेंशंस है वो हमारे अंदर ना आए। इतना मन शुद्ध स्वच्छ हो और सहजता से ये इंद्रियों के ऊपर अधिकार प्राप्त करके ये इंद्रियों को यूज भी करो कर्म के लिए, लेकिन जब उसके अंदर कोई बुरी इंटेंशन नहीं होंगी तो जीवन में रहते हुए मुक्ति का अनुभव होगा। जीवन मुक्ति का अनुभव क्या होता है? तो बार बार भगवान ने यही कहा, परम शांति और असीम सुख, परम शांति और असीम सुख का अनुभव होगा। यह है जीवन मुक्त स्थिति। आज मनुष्य जीवन में दुखी क्यों है? क्योंकि हम यथार्थ कर्म योगी नहीं है, हम जीवन मुक्त स्थिति का अनुभव नहीं कर रहे, बंधन क्रिएट हो रहे हैं, नेगेटिव इंटेंशंस है, बुराई है, और उस बुराइयों में फंस करके हम कर्म कर रहे हैं, उसका संन्यास नहीं कर पाते हैं। इसीलिए वो दुख और अशांति का कारण जीवन। तो भगवान जीवन में रहते हुए मुक्ति का अनुभव कैसे करना है, ये जीवन जीने की कला हम अर्जुनों को सिखा रहे हैं। कितनी सुंदर बात कही गई। उसके बाद आगे भगवान कहते हैं अर्जुन को, आगे भगवान अर्जुन को मेडिटेशन की बात बताते हैं कि हे अर्जुन, बाहर के विषय दृश्यों का चिंतन नहीं करो। जब तुम मेडिटेशन करो, योग करो, तो कैसे योग करना, योग की विधि बताते हैं यहाँ से।
ध्यान योग किसको कहा जाता है और उसमें क्या अनुभव होता है। एक तो कर्म करते हुए कैसे कर्म योगी बनना है, जीवन मुक्त स्थिति का अनुभव, और फिर जैसे मेडिटेशन में बैठेंगे तो ध्यान। आज लोगों का यही तो एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि हम भगवान में मन लगाना चाहते हैं, मन नहीं लगता है, मन भाग जाता है, इधर उधर चला जाता है। क्यों चला जाता है, कहाँ जाता है? कभी उसका पीछा करके देखो कहाँ गया। तो बहुत सुंदर बात बताते भगवान कि कहाँ जाता है, बाहर के विषयों का चिंतन, दृश्यों का चिंतन नहीं करो। विषय माना, जैसे कहा ना भक्ति मार्ग में हम गाते हैं, विषय विकार मिटाओ पाप हरो देवा। तो विषय जो है विकारों को कहा। जब मनुष्य का मन विकारों का चिंतन करता है, काम क्रोध लोभ, इसको गुस्सा करना ही पड़ेगा, इसको बोलना ही पड़ेगा, इसको ऐसा कहेंगे, तो काम क्रोध लोभ मोह अहंकार ईर्ष्या द्वेष छल कपट आलस भय, ये विषय है। तो विषयों का चिंतन नहीं करना है और बाहर का दृश्यों का चिंतन नहीं करना है। उससे अपनी बुद्धि को समेट लेना है, मन बुद्धि को समेट लेना है। और अंतर चक्षु जो थर्ड आई है, आत्मा के अंतर चक्षु है, उसको भ्रुकुटी के बीच में स्थिर करना है, एकाग्र करना है। मन को शांत कर, एकदम शांत करना है मन को। कुछ क्षण के लिए बाहर का ये सब चिंतन उसे समेट लेते हैं तो मन को शांत कर, परमात्मा में ध्यान, ध्यान करते हुए बुद्धि को एकाग्र करो तथा संपूर्ण प्राणियों के प्रति कल्याण की भावना प्रवाहित करो। संसा-, सांसारिक दुखों से छुटकारा दिलाकर परम शांति को प्राप्त करो। मेडिटेशन की कितनी सुंदर विधि, सिंपल विधि बताई कि बाहर का दृश्य का चिंतन न करके अंतर चक्षु को भ्रुकुटी के मध्य में जहां मैं आत्मा विराजमान हूं, उस आत्मा को देखो, उस दिव्य स्वरूप को देखो। देह और देह की दुनिया या देह के पदार्थ उसको नहीं देखो। जब मेडिटेशन करने बैठते हैं तो उस समय भ्रुकुटी के मध्य में मैं चैतन्य शक्ति शुद्ध आत्मा हूं, ये देखना है। और फिर जैसी मैं आत्मा हूं, परमात्मा, वो भी प्रकाश पुंज है, वो भी ज्योति पुंज है, उसमें ध्यान को एकाग्र करो। आत्मा समझ करके बैठेंगे तो परमात्मा में ध्यान एकाग्र होगा।
और एकाग्र करके जब सभी संसार में, हाँ, दुनिया के अंदर जितने भी लोग हैं, मेरे बच्चे, मेरा पति, मेरा है, मेरा है, मेरा, उसको मुझे अच्छे वाइब्रेशन देना, ऐसा भाव कभी नहीं रहा। जहां मेरा आया वहां लिंक कट हो जाती है, उनको भी दे नहीं सकते हैं। लेकिन उस समय यही सोचो, ये सभी आत्माएं परमात्मा की संतान है और सभी के प्रति शुद्ध भावना को प्रवाहित करो, कल्याण की कामना कि सबका कल्याण हो। ऐसी, ऐसे वाइब्रेशंस को जब प्रवाहित करेंगे तो हम दुख से छुटकर परम शांति का अनुभव कर सकेंगे। जो भी अगर शारीरिक कष्ट दुख होगा उससे भी मुक्त होकर के सहजता से हम परम शांति का अनुभव कर सकेंगे। तो ये मेडिटेशन की विधि भगवान ने बताई। और आगे का छठा अध्याय जो है, ये छठा अध्याय संपूर्ण ध्यान योग है। क्या-क्या डिफिकल्टीज आती है मेडिटेशन में, उसको लेकर के फिर भगवान आगे इस अध्याय में कहते हैं कि परमात्मा मनुष्य में कर्तापन नहीं रचता, न ही कर्मों को रचता है और न कर्म फल के संयोग को रचता है। तीन चीजें हैं कि परमात्मा, कई बार हम लोग क्या कहते हैं कि भाई जो करता है भगवान ही करता है, है ना, ये कहते हैं ना कि भगवान कराता है, भगवान करता है। मनुष्य भक्ति में तो ही मान्यता रही कि पत्ता पत्ता हिलता है तो भगवान की मर्जी से हिलता है। कई बार कहते हैं ये हाथ उठता है तो भगवान की मर्जी से उठा, बिना भगवान की मर्जी के ये हाथ भी नहीं उठा सकता इंसान। लेकिन सोचने की बात है कि मान लो कि ये हाथ उठा और जाकर के किसी को थप्पड़ मारा, तो क्या कहेंगे, भगवान की मर्जी हुई? नहीं। इसलिए भगवान ने स्पष्ट किया है कि मनुष्य में कर्तापन, हाथ उठाना, देखना, चलना, ये कर्तापन भगवान नहीं रचता है, न ही कर्मों को रचता है कि तुम इस समय ये कर्म करो। नहीं, भगवान ने हर इंसान को जन्मते ही बुद्धि दे दी है। बहुत सुंदर गिफ्ट भगवान ने ब-, हर इंसान को दी है जन्मते ही। कौन सी गिफ्ट दी है? विवेक युक्त बुद्धि।
हर इंसान को बुद्धि दी है, जो सही क्या है गलत क्या है उसको परख सकता है, पहचान सकता है। और इसीलिए जब सही क्या है गलत क्या है उसको पहचानने की बुद्धि उसको मिल गई, तो बुद्धि मिलने के बाद क्या करेगा इंसान? आज आपका बच्चा है, आपका बच्चा बड़ा हो जाए, पंद्रह सोलह साल का हो जाए, सोलह साल के बाद आप उसको एडवाइस करते रहो, ये करो ये नहीं करो, ऐसा करो वैसा करो, तो बच्चा आपको क्या कहे? आई अंडरस्टैंड, अब मैं बच्चा नहीं हूं, I am not a kid. कहता है कि नहीं? क्या आप हर पल मुझे टोकते नहीं रहो, I know what I have to do. कहता है कि नहीं कहता? आज एक बच्चे को भी आप हर समय अगर उसको ये करना है, ये नहीं करना, ऐसा करना, ऐसा नहीं करना, ये नहीं चलना, ऐसा चलना, तो क्या कहेगा? जब तक वो बच्चा था सुनता था, पंद्रह सोलह साल का हो जाए, चौदह साल का ही हो जाता है आजकल तो, और चौदह साल में ही आप उसको टोक, टोको फिर भी, तो क्या कहेगा? I am not a kid. कहेगा कि नहीं? मैं बच्चा नहीं हूं जो आप मुझे हर बात में गाइडेंस देते रहो, ये कहेगा। आप सोचो, अगर मनुष्य को भी बुद्धि दिया है भगवान ने, इतनी पावरफुल मन और बुद्धि दिया है, और फिर भी अगर भगवान के हाथ उठाओ, हाथ नीचे करो, तो मनुष्य क्या कहेगा भगवान को? फिर बुद्धि किस लिए दिया? यही कहेगा, यही कहेगा कि नहीं कहेगा कि अगर आपकी मर्जी से ही मुझे हाथ उठाना है और नीचे रखना है, तो हमें बुद्धि किस लिए दिया? हमें ऐसा बना देते, बुद्धि नहीं देते थे, फिर हम आपके हिसाब से चलते थे। कहेंगे कि नहीं कहेंगे? इसलिए भगवान ने सबसे पावरफुल चीज बुद्धि दे दी इंसान को और कहा now you have to decide कि तुम्हें कौन सा कर्म करना है, कौन सा कर्म नहीं करना है, कब हाथ उठाना है, कब हाथ नहीं उठाना है, ये यू हैव टू डिसाइड। और इसीलिए ये कर्म का फल भी तुझे ही भोगना पड़ेगा। तब भगवान ने कहा परमात्मा मनुष्य में कर्तापन नहीं रचता है, न ही कर्मों को रचता है और न कर्म फल के संयोग को रचता है। जो कर्म करेगा वो फल मिलेगा। फिर से भगवान कर्म फिलोसॉफी पर आया है कि जो मनुष्य समझता है कि भाई भगवान की मर्जी से ही पत्ता पत्ता हिलता है संसार का। अब सोचो आज दुनिया के अंदर कितने वृक्ष, कितने पत्ते होंगे, क्या भगवान खाली बैठ के पत्तों को हिलाता रहेगा और कोई काम धंधा नहीं है भगवान को? पत्ते को हिलाता रहेगा।
कुछ तो हम सोचे कि आखिर जो बुद्धिमानों की बुद्धि है वो क्या काम करेगा। दुनिया में भी हर एक के बुद्धि के अनुसार उसको दुनिया के अंदर पोजीशन भी मिलती है, वैसा कर्म मिलता है। तो भगवान सुप्रीम अथॉरिटी, बुद्धिमानों की बुद्धि बैठ के पत्ता हिलाता रहेगा इतने करोड़ों वृक्ष का? नहीं, पत्ते हिलाने का काम भगवान ने प्रकृति को, नेचर को दिया है कि तू हिलाता रहे पत्तों को, मैं थोड़ी हिलाऊँगा बैठ, है ना। आज देखो संसार का खेल तीन सत्ताओं से चलता है, ये कहा जाता है, पुरुष, परम पुरुष और प्रकृति। ये तीन सत्ता है इस वर्ल्ड ड्रामा के अंदर। ये खेल जो है तीन सत्ताओं के बीच, और ये तीनों सत्ता अविनाशी है। आत्मा पुरुष जिसको कहा गया, पुरुष परम पुरुष परमात्मा, आत्मा परमात्मा और प्रकृति। आत्मा और प्रकृति में परिवर्तन जरूर आता है, लेकिन विनाश नहीं होता है। चेंजेस जरूर आते हैं, लेकिन परमात्मा अविनाशी है, उसमें अपरिवर्तनशील है, उसमें परिवर्तन भी नहीं आता है। वो परमात्मा बुद्धिमानों की बुद्धि ने मनुष्य को भी बुद्धि दी, कब तुझे हाथ उठाना है, कब क्या कर्म करना है, सब समझ दी है, बुद्धि दे दी, सही क्या है गलत क्या है। आज एक खूनी भी खून करने से पहले उसका कॉन्शियस उसको बाइट करता है, पसीना पसीना हो जाता है। जो पहली बार खून करने जाता है वो खून नहीं कर पाता है, पसीना छूट जाता है, क्योंकि उसका कॉन्शियस उसको अलाउ नहीं करता है। ये बुरा कर्म है, वो समझता है। इसलिए कहा जाता है किसी को मारने से पहले उसको अपने कॉन्शियस का खून करना पड़ता है, तब वो जाकर के दूसरे को मार सकता है। तो भगवान ने इतनी अच्छी बुद्धि दी है, सही क्या है गलत क्या है अच्छी तरह से पहचान सकता है, तभी तो कर्म सिद्धांत अप्लाई होता है। अच्छा, जो प्रकृति के अंदर चीजें हैं, चेंजेस है कि भाई सीजन्स चेंज होती है, विंड आता है, प-, पत्ते हिलते हैं, ये सब प्रकृति काम करती है, उसमें परमात्मा का इंटरफियरेंस नहीं है। जिस तरह मनुष्य के कर्मों में भगवान का इंटरफियरेंस नहीं है, ऐसे प्रकृति में भी परमात्मा का इंटरफियरेंस नहीं है।
क्या कहते हैं भगवान आगे? परंतु स्वभाव में स्थित हर एक का स्वभाव जैसा है, सात्विक, राजसिक, तामसिक। स्वभाव में स्थित प्रकृति के दबाव में के अनुसार वह बरतता है, वैसे ही चलता है। इसलिए भगवान रिस्पॉन्सिबल नहीं है हमारे कर्मों के लिए। बहुत सुंदर उस बात को कहा है, देहधारी आत्मा अपनी स्वाभाविक स्वतंत्र इच्छा से कर्म करती है, इसलिए उसका उत्तरदायित्व उसी पर है, क्योंकि वो कर रही है, इसलिए सोल इटसेल्फ इज रिस्पॉन्सिबल, और वही अपने किए का फल भोगती है। जैसा कर्म किया वैसा फल भोगती है। परमात्मा किसी के भी पुण्य कर्म या पाप कर्म के लिए जिम्मेदार नहीं है। गीता में भगवान ने स्पष्ट शब्द में कह दिया कि आपके पाप कर्म या पुण्य कर्म के लिए मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूं। जब मनुष्य आत्मा के ज्ञान पर अज्ञानता का पर्दा पड़ जाता है, तब वो मोह माया में उलझकर अपने निज स्वरूप को भूल जाते हैं। मैं आत्मा हूं ये भी भूल जाते हैं और परमात्मा को ही अपने कर्मों के लिए उत्तरदायी समझने लगता है, यानी परमात्मा को रिस्पॉन्सिबल समझने लगता है। यही सबसे बड़ा अज्ञान है, ग्रेटेस्ट इग्नोरेंस जिसको कहा जाए वो यही है कि अपने कर्मों के लिए वो समझता है गॉड इज रिस्पॉन्सिबल. मेरे कर्म, मेरे जीवन में पाप कर्म हुआ, दुख आए, अशांति आई, टेंशन्स आए, उसके लिए भगवान रिस्पॉन्सिबल है। अरे भगवान कहते हैं मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूं, तुमको मैंने बुद्धि दे दी, उस बुद्धि के हिसाब से तुम कर्म करो, आई एम नॉट रिस्पॉन्सिबल, है ना। और परंतु जब आत्मज्ञान द्वारा आत्मज्ञान प्राप्त होता है, गीता ज्ञान प्राप्त होता है, वह अज्ञान नष्ट होता है, तब ये अज्ञानता समाप्त होती है। और जब नष्ट होता है तो सभी बातों में इस तरह से स्पष्ट समझ में आने लगती है जैसे सूर्य की रोशनी से सब स्पष्ट दिखाई देता है। हर चीज जितना क्लियरली हम देख सकते हैं, जैसे सूर्य की अंधकार में ठोकर खाएंगे, भटकेंगे, लेकिन भगवान कहते हैं कि जब, जब आत्मा परमात्मा के इस दिव्य ज्ञान का श्रवण करती है, सुनती है, समझती है, उसको अप्लाई करती है लाइफ में, तो हर चीज स्पष्ट समझ में आती है। तो वो भगवान को रिस्पॉन्सिबल नहीं बनाएगा। इसीलिए कर्म सिद्धांत कहता है, जो करोगे सो पाओगे, जैसा करोगे वैसा पाओगे, जितना करोगे उतना पाओगे। ये कर्म सिद्धांत है। तो इसीलिए मनुष्य भगवान को रिस्पॉन्सिबल न मान करके स्वयं अपने कर्मों की रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाएँगे तो कभी भी गलत काम नहीं करेगा, क्योंकि जो करेगा सो पाएगा, वो भोगना पड़ेगा, आज नहीं तो कल भोगना ही पड़ता है। कर्म के बंधन से कोई छूट नहीं सकता है, कोई भी इंसान भाग नहीं सकता है। कर्म उसकी परछाई बन जाता है, उसके पीछे पीछे भागता है। जहाँ इंसान जाता है वो कर्म फल उसकी परछाई बन गई, और परछाई बन गई तो परछाई तो साथ में चलेगी, आज नहीं तो कल। इसलिए परछाई देखो, आप सूर्य के तरफ मुख करके चलेंगे तो परछाई पीछे होंगी, आप चल रहे हैं, परछाई पीछे फॉलो कर रही है। लेकिन जब टर्न अबाउट करेंगे या सूर्य पीछे चला जाएगा तो परछाई आगे आएगी कि नहीं आएगी? अपने आप आती है। आप चलते रहो, कब वो परछाई जो पीछे थी, सुबह में आप सूर्य के तरफ चल रहे थे, परछाई पीछे थी, लेकिन दिन में परछाई आपके साथ साथ चलती है, पीछे भी नहीं चलती है। और शाम होते सूर्य जिस पीछे चला गया तो परछाई आगे आ गई, यानी कर्म फल तब भोगना ही पड़ता है, कोई उससे छूट नहीं सकता है। कोई सोचे मैंने आज कर्म किया, किसी ने देखा नहीं, अब मुझे उसका भोगना भोगना नहीं पड़ेगी। अरे भोगनी ही पड़ेगी, उससे छूट नहीं सकते। और इसीलिए मनुष्य जीवन में जब दुख आता है तो क्या कहते हैं, भगवान ही दुख देता है, भगवान ही सुख देता है। अरे भगवान क्यों देगा? व्यक्ति अपने कर्मों से दुखी होता है, सुखी होता है। जैसा कर, so I have to take up the responsibility. मनुष्य अज्ञानता के कारण भगवान को दोषी बना देता है। अब भगवान को दोष दे देना ये भी एक पाप नहीं है, ये भी तो एक पाप है। इसलिए जब खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाते हैं तब कभी भी आप गलत काम नहीं करेंगे लाइफ में। हर कर्म करेंगे तो अटेंशन से कर। ये गीता हमें सिखाती है, क्योंकि भगवान ने स्पष्ट शब्द में कह दिया, I am not responsible for your karma, right.
फिर छठे अध्याय के अंदर भगवान ध्यान योग की बात सिखाते हैं अर्जुन को कि ध्यान कैसे करना है। भगवान अष्टांग योग और उसके अभ्यास की सही विधि का स्पष्टीकरण करते हैं। मन को किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, कौन सी कौन सी बाधाएं आती है, ध्यान को परमात्मा में एकाग्र करना कैसे करना, क्योंकि हम सभी का यही प्रॉब्लम है, मन लगाने जाते हैं मन लगता नहीं है। यही क्वेश्चन है ना हर एक का कि हम ईश्वर को याद करना चाहते हैं लेकिन मन लगता नहीं है। तो इस अध्याय के अंदर प्रथम श्लोक से लेकर चौथे श्लोक तक कर्म योग का विषय और योगारूढ़ पुरुष के लक्षण बताए। पांचवें श्लोक से लेकर दसवें श्लोक तक आत्म उन्नति तथा मन को मित्र बनाने की प्रेरणा दी है। ग्यारहवें श्लोक से लेकर उन्नीसवें श्लोक तक ध्यान में बैठने की विधि बताई है, कैसे बैठना चाहिए मेडिटेशन के लिए, क्योंकि आज की दुनिया के अंदर इतने सारे मेडिटेशन हो गए ना, लोग कंफ्यूज हो गए, ये करें, ये मेडिटेशन करें, वो मेडिटेशन करें, कौन सा करना चाहिए यही पता नहीं है। तो गीता हमें क्या सिखाती है, गीता में सही मेथड कौन सी बताई है मेडिटेशन की। बीसवें श्लोक से लेकर बत्तीसवें श्लोक तक योगयुक्त पुरुष के अनुभव, उस मेडिटेशन में क्या अनुभव होगा जो हमें पता चले we are on the right track, तो वो अनुभव एवं लक्षण बताए हैं। तैतीसवें श्लोक से लेकर छत्तीसवें श्लोक तक मन के निग्रह का विषय, कि मन को किन चीजों से परहेज रखना पड़ेगा, किन चीजों से बचाना होगा, कहाँ नहीं जाना चाहिए, तो मन के निग्रह का विषय। और सैंतीसवें श्लोक से लेकर सैंतालीसवें श्लोक तक योग भ्रष्ट पुरुष की गति का विषय और ध्यान योग की महिमा। अगर मान लो कि चलते चलते कई लोग अपना रास्ता बदल देते हैं, योग भ्रष्ट हो जाते हैं, तो जो भ्रष्ट हो गए या अचानक योग करते करते मृत्यु आ गई, तो फिर कौन सी गति को प्राप्त करेगा वो जिसका मेडिटेशन हाफ वे में हो गया, तो हाफ वे में हो गया तो उसकी गति क्या होगी। और ध्यान योग की महिमा बताई है। और इस तरह से भगवान इस अध्याय के अंदर कहते हैं कि हे अर्जुन, कर्म करते समय किसी भी प्रकार के फल की कामना न रखते हुए जो कर्म करता है तथा इंद्रियजन्य सुख के संपूर्ण भौतिक पदार्थों की इच्छा युक्त संकल्पों का त्याग करने वाला ही सच्चा योगी व संन्यासी है। संन्यासी यहाँ भगवान ने किसको कहा? कर्म फल की चाहना नहीं रहा, क्योंकि वो तो मिलना ही है।
है ना? कई लोग सोचते हैं कि नहीं, पहले फल का पता चले क्या मिलेगा, फिर मैं कर्म करूं। भगवान कहते हैं वो तो मिलेगा ही, इसलिए तुम निश्चिंत होकर कर्म करते जाओ। फिर कहा जिसका मन वश में है और शांत चित्त होकर स्वयं को किसी उपयोगी कार्य में लगाता है, वही योगारूढ़ की अवस्था वाला है, वही योगारूढ़ है, यानी वही योगी है जो हर कर्म करता है, किसी उपयोगी कार्य में स्वयं को लगाता है, लेकिन उसकी इंद्रियां उसके वश में है, कोई इंद्रियां चंचलता नहीं कर रही है। और जहां इंद्रियां सेल्फ डिसिप्लिन में है तो वो अपने आप को हर एक के लिए हेल्पफुल, हर एक के लिए जैसे उपयोगी हो जाता है, दूसरों को जैसे मदद करने वाला, दूसरों को सुख देने वाला बन जाता है। फिर अर्जुन का एक और महत्वपूर्ण सवाल यहाँ आता है जो हमारे मन में भी उत्पन्न हो सकता है। और भगवान जब कहते हैं कि मनुष्य को अपनी आत्म उन्नति करनी चाहिए, आत्मा की अधोगति न होने दो, हाँ, फॉल में न जाए, आत्म उन्नति करो, हमेशा एक राइजिंग स्टेज में ऊपर जाते रहो, ऊपर बढ़ते रहो, आगे बढ़ते रहो, अधोगति न होने दो, क्योंकि जीव आत्मा स्वयं का मित्र है और स्वयं का शत्रु होता है, है ना? इसलिए का भगवान रिस्पॉन्सिबल नहीं है, हम खुद रिस्पॉन्सिबल है। तो हम रिस्पॉन्सिबल है तो हम ही अपने मित्र और शत्रु कैसे? तो अर्जुन का सवाल है जो हमारे मन में भी उत्पन्न हो सकता है कि वह कब मित्र होता है और कब शत्रु बनता है। हमारा मन अपना मित्र कब है और अपना शत्रु कब है? तो भगवान कहते हैं जब मन सहित इंद्रियां जीती हुई है, इंद्रियां जीती हुई यानी हमने अपनी इंद्रियों के ऊपर, हम अपनी सेंसेस के ऊपर विजय पाया है, तो मित्र है। जिसके सेल्फ कंट्रोल है वो मित्र है, स्वयं का मित्र है। और जब मन सहित इंद्रियां परवश है, अधीन है, गुलाम है, तो वह शत्रु बन जाती है, है ना? देखना नहीं चाहते देख लिया, बोलना नहीं चाहते बोल दिया, क्या करूं, तो ये अधीनता हुई ना। बोलना नहीं चाहते थे लेकिन शब्द निकल गए, तो अधीनता जहां हुई वो शत्रु बनाता है। आज आज मनुष्य के शत्रु इतने दुनिया में क्यों है? क्योंकि नहीं बोलने की जगह पर बोल देता है, और बोल देता है फिर वो सामने वाला मिसअंडरस्टैंड करता है, और मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण जो है दोस्ती, मित्रता, शत्रुता में बदल जाती है। तो पहले तो हम स्वयं के शत्रु बने, तब हमारे दूसरे शत्रु बने। इसलिए कहा पहले मन को, इंद्रियों को जीतो, और जब विजयी होते हैं तो वो हमारा मित्र है, जब अधीनता है तो वो शत्रु है। फिर आगे भगवान ने कहा जिसने मन को जीत लिया ऐसे पुरुष का लक्षण क्या होंगे? तो मान अपमान, सुख दुख, सर्दी गर्मी में से निर्लिप्त रहते हैं। बैलेंस स्टेज होती है। किसी ने मान दिया, बहुत अच्छा, उसका शुक्रिया करो। किसी ने अपमान किया तो दुखी मत हो जाओ, उसको भी थैंक्स दो कि कम से कम आपने मुझे अटेंशन तो खिंचवाया कि मुझे एक बैलेंस स्टेज में रहना है। तो बैलेंस में रहना सिखाया। सुख दुख दोनों में भी बैलेंस में चलो, सर्दी गर्मी दोनों में बैलेंस में रहो, तथा मन को शांत रख परमात्मा की स्मृति में समा जाते हैं। ऐसे पुरुष के लक्षण क्या? एक इक्वानिमिटी है, बैलेंस स्टेट ऑफ माइंड है, और इसीलिए हर कर्म करते हैं उस बैलेंस स्टेट ऑफ माइंड से, तो मन के अंदर क्या अनुभव होगा? शांति का अनुभव, और परमात्मा में सहज हमारी स्मृति समा जाती है, एकाग्र हो जाती है, हो जाते हम ईश्वर की याद। तो कितना सुंदर मेडिटेशन की टेक्निक, लेकिन मेडिटेशन की भूमिका भगवान पहले क्रिएट कर रहे हैं कि किस किस तरीके से हमें मन को ईश्वर में लगाना है। फिर आगे भगवान मेडिटेशन में बैठने की विधि बताते हैं, और बैठने की विधि बताते हुए भगवान कहते हैं कि जो योगी अपने आध्यात्मिक ज्ञान एवं आत्म अनुभूति से पूर्णतः संतुष्ट रहता है, जो योगी अपने आध्यात्मिक ज्ञान एवं आत्म अनुभूति से पूर्णतः संतुष्ट रहता है, ऐसे जितेंद्रिय की दृष्टि में मिट्टी पत्थर व कंचन, कंचन माना सोना, तो मिट्टी पत्थर व कंचन एक समान है। ये नहीं कि भागम भाग कर रहा है, नहीं, वो जैसे हर चीज में बैलेंस्ड है। तथा वह भिन्न भिन्न स्वभाव वाले व्यक्ति के प्रति समान भाव से व्यवहार करता है। खाली चीज वस्तुओं के लिए ही बैलेंस स्टेट ऑफ माइंड नहीं, लेकिन जो भी इंसान है और उनके जो नेचर है, स्वभाव है, उनके प्रति भी समान भाव है ना, और उस समान भाव से ही व्यवहार करता है। संयम युक्त अपरिग्रही योगी सदा एकांत में रहे, अपने मन को वश में करके निरंतर परमात्मा की याद में बुद्धि को एकाग्र करता है। हाँ? ऐसा व्यक्ति जो होता है वो बहुत सहजता से संयम का धारण करके अपरिग्रह, माना ये चाहिए वो चाहिए वो चाहिए, ये नहीं, ऐसा योगी एकांत में रह करके अपने मन को निरंतर परमात्मा की याद में एकाग्र करता है और बुद्धि को भी साथ में, तो मन और बुद्धि उसकी सहजता से एकाग्र हो जाती है। उसके बाद भगवान मेडिटेशन में बैठने की विधि बताते हैं और कहते हैं कि मन को शांत किया, शांत करने के बाद शांत अंतःकरण, अंतःकरण जब अंदर से एकदम शांति है, फ्लक्चुएशंस नहीं है, फ्रस्ट्रेशंस नहीं है, भय रहित। आज के इंसान जो है दुनिया के अंदर भय के आधार पर जीता है, फियर है उसको। कई लोगों को कितना फियर है, fear of criticisms, fear of failure, fear of, हाँ, कई प्रकार के फियर्स है लाइफ में, और उस फियर्स के साथ जीता है। इसलिए मेडिटेशन करना है तो उस समय अपने मन को ये फियर से मुक्त करो। तो शांत अंतःकरण हो, भय रहित, ब्रह्मचर्य व्रत में स्थित योगी, प्योर, प्योरिटी बहुत जरूरी है। जितनी हमारी आंतरिक प्योरिटी है, मन सहजता से लग जाता है। तो ब्रह्मचर्य व्रत में स्थित योगी को पवित्र एकांत स्थान, बाहर का वायुमंडल भी पवित्र होना चाहिए, तो पवित्र एकांत स्थान में आसन लगा, आसन कौन सा लगाना है? दो आसन माने गए हैं विशेष, या जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो। फिर आसन में माना जहाँ आप बॉडी आपका ध्यान बार-बार खींचती नहीं अपने तरफ, तो या सुखासन में बैठो या पद्मासन में, अर्ध पद्मासन जैसे चित्र में दिखाया अर्ध पद्मासन है। सुखासन माना पालथी मार के जो बैठते हैं उसको सुखासन कहते हैं। या तो आप पालथी नहीं मार सकते हैं, अर्ध पद्मासन भी नहीं लगा सकते हैं, तो कुर्सी पर बैठ के, माना बार बार मैं आपको कहूँ नहीं तो क्या आप पालथी मार के बैठो, सुखासन में बैठो, आप नहीं लगा सकते हैं। और बार बार आपका ध्यान घुटने के तरफ जाएगा, मेरा घुटना दर्द है, मैं तो ध्यान क्या लगेगा, ध्यान किसके साथ लगा? परमात्मा के साथ नहीं लगता, घुटनों के साथ लगता है। उससे तो आप कंफर्टेबल पोजीशन में बैठो।
महर्षि पतंजलि ने बहुत अच्छी बात कही है कि जिस आसन में आप कंफर्टेबल हो वो आसन में बैठो, दृढ़ता पूर्वक वो आसन लगाकर दृढ़ता पूर्वक सीधा बैठो, हाँ, जिसमें आपकी पीठ सीधी होनी चाहिए। ऐसा झुका हुआ बैठेंगे तो क्या होगा? झुका हुआ बैठने से व्यक्ति को नींद आना स्वाभाविक है। अगर ऐसे बैठे मेडिटेशन करने के लिए तो नींद आ ही जाएगी। इसलिए सीधा बैठो, सीधा बैठकर मन, इंद्रियाँ तथा कर्म को संयम में रखो। It should be under your own control. उसको संयम में रखो। फिर निराकार परमात्मा में मन, बुद्धि और दृष्टि, दृष्टि को बंद नहीं करना है। गीता हमें आँखों को बंद करना नहीं सिखाती। मन, बुद्धि और दृष्टि को एकाग्र कर हृदय के अंदर शुद्ध भावना से योग अभ्यास करो। जब मेडिटेशन में बैठते उस समय हमारे मन के अंदर किसी के प्रति कोई इविल भावना नहीं होनी चाहिए। ये ऐसा है, ये वैसा है, इसने ये किया, नहीं, उस सबसे दूर करो अपने मन को और मन के अंदर शुद्ध भावना रखो। बस इस वक्त मुझे परमात्मा को याद करना है। परमात्मा मेरा प्रियतम है, कोई ना कोई संबंध जोड़ो और उस प्रियतम को प्यार से याद करो और इतना प्रेम की भावना को अंदर में भरो, श्रद्धा भाव उसमें भरो। जितना उसमें श्रद्धा, विश्वास, प्रेम को प्रवाहित होंगे उतना मेडिटेशन आपका बहुत अच्छा होगा। अब आप सोचेंगे कि गीता में ये बात क्यों कही गई कि आसन लगा करके बैठो। उसके पीछे एक साइंस है, और साइंस क्या है उसके पीछे? तो कहा जाता है कि मनुष्य के शरीर से एनर्जी निकलने के तीन द्वार है, तीन द्वार है। सबसे पहले पैर है, पैरों से काफी एनर्जी निकल जाती है, इसीलिए उसको आसन में जैसे फोल्ड कर देते हैं, तो जब फोल्ड कर देते हैं तो वो वहाँ से एनर्जी बाहर निकलनी रुक जाती है। कैसे? मैं आपको सिंपल एग्जांपल दूँ कि मान लो कि आपके पास होस पाइप है और आप गार्डन में पानी डालते हैं, अपने बगीचे में पानी डालते हैं। अब बगीचे में जैसे ही पानी डालने के लिए निकले और अचानक किसी का फोन आ जाए, अब पानी वेस्ट नहीं जाना चाहिए और आपको फोन पर बात करना जरूरी है, अब नलका दूर है, बंद करने के लिए नहीं जा सकते हैं, तो क्या करेंगे? यहाँ पाइप को मोड़ देंगे। जैसे ही पाइप को मोड़ेंगे तो पानी बंद हो जाएगा, रुक जाएगा। ठीक इसी तरह हमारे शरीर से भी जो पैरों से एनर्जी निकलती है, उस एनर्जी को निकलने से रोकना है। नहीं तो जो एक तरफ हम मेडिटेशन के द्वारा अपने अंदर एनर्जी, शुद्ध एनर्जी जमा करते, वो बाहर प्रवाहित हो जाएगी, फ्लो हो जाएगी। इसलिए उसको रोकना है तो पैरों को मोड़ देना है। पहले के जमाने में आप देखो तो बच्चों को जब गुरुकुल में भेजते थे पढ़ने के लिए, गुरुकुल होता था और गुरुकुल में बेंचेस नहीं होती थी, नीचे बैठ करके पढ़ना होता था, तो उनकी बुद्धि भी तीव्र होती, क्योंकि जो पढ़ते थे वो अंदर ग्रहण होता था, बाहर निकलता नहीं था। आजकल एक बच्चा बेंच पर बैठ करके या टेबल कुर्सी पर बैठ के पढ़ता है, एक तरफ पढ़ता जाता है, रटता जाता है, दूसरी ओर दूसरे आधा घंटे के बाद पूछो उसको तुमने क्या पढ़ा, कुछ भी याद नहीं, क्योंकि एक तरफ पढ़ा, दूसरी तरफ वो एनर्जी फ्लो हो गई ग्राउंड में, ग्राउंडेड हो गई, चली गई। इसलिए उसकी मेमोरी पावर जीरो हो जाती है, याद नहीं रहता है। इसीलिए बच्चों को अगर पढ़ाना है तो नीचे बैठ के पढ़ाओ, पालथी मार के पढ़ाओ, ताकि जो पढ़ेगा वो अंदर याद रहेगा। पहले के जमाने में भारत में आप देखो, विदेश की मैं बात नहीं करती, भारत के अंदर आप लोग भी जब भारत में थे, अनलेस आप वहां बॉर्न है, लेकिन जो भारत से गए हैं तो घरों में कुर्सी टेबल पर खाना नहीं खाते थे, किचन में नीचे बैठ के ही खाना खाते थे, सारे परिवार मिलकर के खाते थे कि नहीं, और कितना मीठा लगता था, ताकि जो खाए व्यक्ति का हजम हो और वो ऊर्जा उसके अंदर रहे, वो नीचे फ्लो नहीं हो जाए। लेकिन आजकल कैसे खाना होता है? टेबल कुर्सी पर और मोबाइल। कई बार तो खाते खाते भी मोबाइल जरूर होता है, और जब खास करके जब खाना खाने बैठते ना, उसी समय किसी का फोन जरूर आएगा। इसीलिए घर के दूसरे मेंबर भी परेशान कि आप अभी बंद करो ना, स्विच ऑफ कर दो, खाना खाने समय तो शांति से खाओ, कहते कि नहीं कहते, ताकि शांति से जब खाना खाते हैं तो वो हजम होता है। ये तो क्या खा रहे हैं, you are just gulping in, और जब गल्प कर रहे हैं तो वो एनर्जी क्या बनेगी।
इसीलिए शांति से, इसलिए कहा जाता है कि mobile is a very good servant but a bad master. उसको मास्टर नहीं बनाओ, उसको मालिक नहीं बनाओ जो आपके जीवन का कंट्रोल उसके हाथ में आ जाए। आप जब चाहो उसका मुंह बंद करो, और कब बंद करना है, तीन जगह तो जरूर बंद करके रखो उसका मुंह। कब? एक तो जब स्नान करने जाओ ना, बाथरूम में मोबाइल नहीं ले जाओ, उस समय शांति से नहा लो, अच्छी तरह से नहाओ। उस समय मोबाइल पर, आजकल तो ऐसे मोबाइल भी निकले हैं, जापान ने ऐसे मोबाइल बनाए हैं कि वाटरप्रूफ, आप पानी में शावर करते करते भी मोबाइल पर बात कर सकते हैं। अरे भाई शांति से स्नान तो करो, फ्रेश तो हो जाओ, वहां भी मोबाइल क्या जरूरत है। इसलिए उस समय उसका मुंह बंद रख दो, स्विच ऑफ करो जब स्नान करना है। दूसरा, खाना खाने बैठो ना, मालिक बन जाओ, मोबाइल के गुलाम नहीं बनो। उस समय उसका मुंह बंद करो, शांति से ईश्वर की याद में भोजन को स्वीकार करो। और तीसरा, जब कोई अच्छी बातें सुन रहे हैं, जैसे गीता की बातें सुन रहे हैं, उस समय तो मोबाइल स्विच ऑफ है, क्योंकि जीवन में बहुत थोड़े टाइम ऐसे मिलते हैं हमें अच्छी बातें सुनने के, नहीं तो हर रोज प्रॉब्लम्स, आज ये हो गया, आज वो हो गया, आज उसने ऐसा कहा, उसने वैसा कहा, प्रॉब्लम्स ही सुना देते हैं लोग। जीवन में बहुत अच्छे टाइम ऐसे, बहुत कम टाइम ऐसे मिलते हैं जब अच्छी बातें सुनने का समय मिलता है। तो जब अच्छी बातें सुनने का समय मिले, उस समय उसका मुंह बंद रखो, वो डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, ना आपको डिस्टर्ब करे ना आपके साथ वालों को डिस्टर्ब करे। और कई लोग करते हैं कि भाई हाँ अच्छी बातें सुन रहे हैं ना, और उस समय अगर मोबाइल बजता है तो क्या होता है, इतना अंदर में चिढ़ मचती है, ये इसी समय फोन आना था, इसलिए उसका स्विच ऑफ कर दो ताकि फोन आवे नहीं और आप इसका आनंद ले सको, अच्छी बातों का आनंद ले सको, क्योंकि अच्छी बातें बार-बार नहीं मिलती है, बहुत कम मिलती है। तो मोबाइल को मास्टर नहीं बनाओ जो आपकी लाइफ कंट्रोल करने लगे।
Very good servant, let it be a servant only. Bharat में कहावत है कि सर्वेंट को कभी सिर माथे नहीं बिठाना चाहिए, नहीं तो वो आपकी लाइफ को कंट्रोल करने लग जाएँगे, है ना। तो इसीलिए कहा कि जब आप मेडिटेशन में बैठ रहे हो, ध्यान कर रहे हो, उस समय भी स्विच ऑफ करो। तो हमारे मन बुद्धि को भी बाहर की बातों से स्विच ऑफ करना है, आसन लगा करके बैठना है। तो पहला द्वार पैरों से, इसीलिए लोग पहले के जमाने में महात्माओं के पास जब जाते थे ना तो चरण स्पर्श करते थे, ऐसे ऐसे करते थे। क्यों ऐसे ऐसे क्यों करते थे? ताकि वहाँ से जो एनर्जी निकल रही है हमारे पास आए, हमारी बैटरी को भी चार्ज करे। ऐसे चार्ज नहीं होती। This is just a feeling, it is not a fact. ये एक भावना है, ये वास्तविकता नहीं है। इसीलिए लोग कई बार तो, कई लोग तो गुरुओं के चरणों को पानी में धो करके चरणामृत पीते हैं कि भाई वो एनर्जी जो उन्होंने मेडिटेशन किया है, अपनी बैटरी को चार्ज किया है, तो वो ऊर्जा को पानी में ले लो, चरणों से पानी में ले लो, और फिर वो पानी को पीते हैं कि हमारी बैटरी भी चार्ज हो जाए। ऐसे कोई बैटरी चार्ज नहीं होती है। ये भ्रम में नहीं रहो, न किसी का पैर धो करके पीना है, ना आपको उसके पैरों को छू करके भाई मेरे को ये मिले, ये करने की आवश्यकता नहीं। ये बात यही है कि भाई पैरों से एनर्जी निकलती है तो उसको फोल्ड करो। इसीलिए आप देखेंगे महात्मा लोग पैरों को फोल्ड कर देते हैं, ताकि वो जो बोलते हैं उनकी ऊर्जा बाहर नहीं निकलती है, वो अंदर, इसलिए उनके अंदर दो घंटा बोलने की भी कैपेसिटी होती, नहीं तो आप आधा घंटा नहीं बोल सकते हैं, मुश्किल होता है, थकावट महसूस होती है, क्योंकि सारी एनर्जी ड्रेन हो जाती है, है ना। दूसरा द्वार है ये हाथ। तो पैरों को फोल्ड किया, हाथों को फोल्ड कर देते हैं, जोड़ देते हैं। प्रेयर करते समय हाथों को क्यों जोड़ते हैं और ऐसे क्यों अपने हृदय के पास हाथों को रख करके ऐसे जोड़ते हैं? क्योंकि यहाँ से भी बहुत ऊर्जा निकलती है, बहुत एनर्जी निकलती है। इसीलिए लोग महात्माओं के पास जाते हैं तो क्या चाहते हैं? आशीर्वाद करें, हमारे सिर के ऊपर रखे हाथ, ताकि वो ऊर्जा हमें प्राप्त हो। लेकिन स्पिरिचुअली यही कहा जाता है कि हाथों को जोड़ दो। इसलिए आप मंदिर में जाओ, कोई महात्माओं के पास जाओ तो हाथ जोड़ते हैं ताकि the flow of energy constant रहे, अंदर में चलता रहे, वो बंद बाहर ना निकल जाए, इसलिए हाथों को जोड़ो। और ये जोड़ने का सिस्टम हर धर्म में है, पैरों को मोड़ने का सिस्टम हर धर्म में है। हिंदू धर्म में भी आप भगवान के मंदिर में बैठो तो पैरों को मोड़ देते, मुस्लिम धर्म में वो वज्रासन में बैठते हैं, पैरों को मोड़ने का सिस्टम वहां भी है। क्रिश्चियन धर्म में नील डाउन करते हैं, चर्च में जाते हैं तो नील डाउन करते हैं, पैरों को मोड़ते हैं, इसलिए नील डाउन करना होता है ताकि वो ऊर्जा वहां से निकलनी बंद हो जाए और जो ईश्वर से हम ऊर्जा ले रहे हैं वो अपने अंदर समा सके। ठीक इसी तरह ये हाथ जोड़ने का सिस्टम भी हर धर्म में मिलेगा। पैरों को मोड़ दिया, हाथों को जोड़ दिया तो दो द्वार बंद हो गए, तो वो ऊर्जा बाहर नहीं निकले, है ना। वो ऊर्जा अपने अंदर, तो जो चार्ज्ड एनर्जी है, you can feel that energy, वो अपने अंदर फ्लो होते हुए फील करें, है ना। और इस्लाम धर्म में मुसलमान लोग ऐसे हाथ करते ताकि the energy just flows in, वो फ्लो हो हमारे अंदर, इसलिए वो हाथों के ऐसे करते हैं ताकि ऊपर से ईश्वर की बंदगी में जब बैठते, क्योंकि वहां से ही तो चार्जिंग, वही तो पावर हाउस है, वहीं से चार्जिंग होंगी, तो वो ऐसे करते हैं। और इसीलिए चार्ज होने के बाद फिर ऐसे करते हैं, आशीर्वाद देते हैं, ताकि कई लोग इसीलिए आते हैं, जाते हैं महात्माओं के पास जाते हैं तो क्या बहन जी हाथ रख दो, हमारे सिर पर हाथ रख दो। अरे भाई हाथ रखने से कुछ नहीं होता है, लेकिन एक भावना है, है ना, यहाँ से बहुत ऊर्जा निकलती है, इसीलिए मेडिटेशन में उसको मोड़ देते हैं, या मेडिटेशन के जो है राइट हैंड ऊपर लेफ्ट हैंड नीचे, और इस तरह से रखेंगे तो flow of energy is constant, इसलिए। और तीसरा द्वार है ये आंखें। अगर आंखों को भी बंद कर दिया, पैरों को मोड़ दिया, हाथों को जोड़ दिया और आंखों बंद कर, तो तीनों द्वार बंद हो गए, तो एनर्जी आएगी कहां से? इसीलिए एक द्वार खुला रखना है, आंखों को खुला रखना है और परमात्मा में मन को एकाग्र करना है। तो आंखों से आती है वो एनर्जी आती है जो हमारे अंदर सर्कुलेट होती है, और जो अंदर की नेगेटिविटी है वो बाहर निकल जाती है और प्योर एनर्जी हमारे अंदर फ्लो होने लगती है। इसलिए लोग मंदिर में जाते हैं, उनका हृदय परिवर्तन होता है, क्योंकि जो नेगेटिविटी है उसको बाहर रिलीज करते और प्योर एनर्जी को हम अंदर लेते हैं। इसलिए तो आँखों को बंद नहीं करना है, आँखों को खुला रखना है। इसलिए लोग भगवान के सामने जाते तो क्या कहते हैं, प्रभु आपकी कृपा दृष्टि हमारे ऊपर, कृपा दृष्टि, दृष्टि से ही भगवान कृपा करता है, तो आपकी कृपा दृष्टि हमारे ऊपर रहे। लेकिन अगर मान लो कि भगवान, इसलिए मंदिरों में जाएँगे ना, भगवान की आँखें खुली होती है, देवी देवताओं के, राधे कृष्ण सबकी आँखें खुली है, किसी की आँखें बंद नहीं, और हम जाकर के आँखें बंद कर देते। अब कौन किसका दर्शन करने कर रहा है? क्या मंदिर जाते तो क्या कहते, दर्शन करने जाते। कोई मंदिर जा रहा है, पूछो कहाँ जा रहे, कहते दर्शन करने जा रहे। लेकिन मंदिर में जाने के बाद तो आँखें बंद हो जाती है, और आँखें बंद कर ली, भगवान की आँखें खुली है, तो किसने किसका दर्शन किया? हमने किया या उन्होंने हमारा किया? और फिर हम गाते हैं प्रार्थना में, मैं नीच पापी कल कामी कपटी गंदा बंदा, पता नहीं क्या क्या कहते हैं अपने आप को। अब भगवान ने ऊपर से नीचे तक देख लिया ये बंदा कैसा है, कितनी इम्प्योरिटीज है, कितना बुरा है, ये सब दर्शन उसने कर लिया, हमने तो नहीं किया। दर्शन करना माना दर्शाना, जीवन में लेट इट फ्लो, वो प्योर एनर्जी को फ्लो होने दो, दर्शाओ, उसको आने दो। तो इसीलिए मेडिटेशन में बैठने की विधि और उसके पीछे का जो साइंस है, ये भगवान ने छठे अध्याय में बताया कि आसन लगाकर बैठो, लेकिन मैं सबके लिए नहीं, जिसको घुटने की प्रॉब्लम है वो नहीं करे, जो कर सकते हैं वो जरूर करें। जिसको तकलीफ नहीं है घुटनों की और आराम से सुखासन में या अर्ध पद्मासन में बैठ सकते हैं तो वो जरूर करें। हाथों को जोड़ देना, राइट हैंड ऊपर लेफ्ट हैंड नीचे, and let the energy flow, और आँखों को खुला रखना और परमात्मा के दिव्य स्वरूप पर एकाग्र करना, हृदय के अंदर शुद्ध भावना समाई हुई, कल्याण की भावना समाई, और ऐसे योग अभ्यास करना होता है। अगले सत्र में आगे इसकी डिटेल और देखेंगे और साइंस को समझेंगे कि इसके पीछे का और साइंस क्या है और किस लिए भगवान ने मेडिटेशन की जो विधि बताई, इतनी सरल शुद्ध विधि बताई है जो और किसी ने आज तक संसार में नहीं बताई है।
और इसीलिए जो इतना कंफ्यूजन है कौन सा मेडिटेशन करे, कैसा करना चाहिए, ऐसा करना चाहिए, वो सब बातों के ऊपर भी हम आएँगे, आपको उन सब बातों का भी परिचय देंगे कि कौन सा मेडिटेशन किस तरह से और गीता में क्या भगवान ने हमें सिखाया और कैसे करना चाहिए। ठीक है, आज यहाँ तक ही, आगे के सत्र में फिर छठे अध्याय को और विस्तार से देखेंगे। ओम शांति।